तीर्थ week आज का बहुत इम्पोर्टेंट है। ब्रह्मा बाप समान भाव और भावना समझना। कर्मातीत का मतलब ही है भावना समझना, क्योंकि भावना का मतलब वर्ड्स, भाव अर्थात वर्ड्स कहते हैं ना, मेरे इसके पीछे भाव क्या है ये समझो। तो जनरली वर्ड्स से कनेक्टेड है भाव, और भावना कर्म और वर्ड से कनेक्टेड है भावना। और कोई भी आत्मा की रियलिटी उसकी भावना है, है ना। कई कोई बहुत मीठा भी बोलते हैं, लेकिन हम कह देते हैं कि कोई बहुत अच्छा स्माइल भी करते, कहते प्लास्टिक स्माइल है, कि रियलिटी नहीं है, भावना नहीं है। सी, हम उसको फीलिंग्स नहीं बोलेंगे इंग्लिश में, बिकॉज इंग्लिश में क्या एक्चुअल मीनिंग नहीं होते। भावना केवल फीलिंग्स नहीं है, वो बियॉन्ड, मतलब वो बहुत बियॉन्ड है फीलिंग्स से भी ज्यादा। तो एक है निराकारी और सूक्ष्म वतन में केवल भावना की दुनिया है वो। हम सोचते, हम संकल्पों से जाते हैं निराकारी वतन में और कहते बाबा को पता है, तो बाबा को क्या हम बोल थोड़ी रहे हैं, लेकिन संकल्पों से जा रहे हैं। तो वो वर्ल्ड, जिस वर्ल्ड में हमें जाना है या हम जा रहे हैं रोज, वो पूरा भावना का वर्ल्ड है। तो इसलिए भावना की मास्टरी आना यही कर्मातीत की लास्ट स्टेज है हमारी। भावना से मंदिर बना दिए, राइट, कितने, और वो भावना के कारण ही आज पूरा भक्ति मार्ग ढाई हजार साल चला काम, भावना के कारण। तो अर्थात अगर इतने बड़े मंदिर भी भावना के कारण हुए, तो उन आत्माओं की संगम युग में कितनी स्ट्रांग भावना होगी जो सतयुग त्रेता में समझाई, क्योंकि एक्चुअली वाइसलेस वर्ल्ड है वहां। तो वाइसलेस वर्ल्ड में वहां टेलीफोन नहीं, व्हाट्सएप नहीं, मोबाइल नहीं, ईमेल नहीं, कुछ भी आज के कम्युनिकेशंस नहीं है। फिर कौन सी कम्युनिकेशन है? भावनाओं की कम्युनिकेशन है। तो जिस वर्ल्ड में अभी हम जा रहे हैं, अव्यक्त वतन में, निराकारी वतन में और सतयुगी दुनिया में, सब जगह भावनाओं की स्पेशलिटी है। कम्युनिकेशन ही भावना के द्वारा है, संकल्प के द्वारा है।
तो इसलिए भावनाओं की फीलिंग, भावनाएँ समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पिरिचुअल जर्नी हमारी स्टार्ट दिमाग से होती है, हम बड़े लॉजिकल होते हैं ये ज्ञान, लेकिन एंड्स विथ भावना, भावनाओं से एंड होता है। तो इसकी मास्टरी हमें करनी है। तो भावनाओं का अब एक्चुअली नेक्स्ट, हम ब्राह्मण आत्मा में क्या है, हम लोग भी क्या कहते हैं, शुभ भावना, भावना हो शुभ, तो उसके लिए भावना एक्चुअली किसे कहेंगे, जिसमें लव, रिस्पेक्ट, फीलिंग्स अगर हम कहते हैं ना, एक्चुअली फीलिंग्स में नेगेटिव भी आ सकती है। जब हम कहते हैं बड़ा भावना है उसको, तो उसमें कभी भी नेगेटिविटी नहीं आती है, बड़ी भावना है। भावना मतलब ही अपने आप में इट्स लाइक उसकी कोई ऑपोजिट नहीं है, शुभ, रिस्पेक्ट और लव। तो इसलिए एक्चुअली भावना अपने आप में शुद्धि है, आत्मा की कंप्लीट प्योरिटी। तो प्यार, भावना से प्यार होता है और प्यार में भावनाएँ बहुत होती है, दोनों बातें। प्यार में, दुनिया के, दुनिया में तो प्यार नहीं है ना, लौकिक वालों या देहधारियों से, वो अटैचमेंट है, इसलिए भावना नहीं है। दादी जानकी हमेशा, दादी जानकी विदेशियों में भी भावनाओं का बहुत इंपॉर्टेंट है। हालाँकि देखा जाए तो बड़े वेस्टर्न वर्ल्ड है, क्योंकि दादियों ने, दादी जानकी का बहुत कभी भी किसी के प्रति भावना नहीं छोड़ो, बहुत अच्छा स्लोगन दादी का है। भावना छोड़ना मतलब हमारी शुभ भावना छोड़ देना। जैसे कोई नहीं मानता है, हम कहते ठीक है ना, छोड़ो ना, नहीं मानता है। हमारी भावना उस सोल के लिए शक्ति है, नहीं? क्योंकि एक्चुअली भावना हमारे लिए भी शक्ति है। तो उस आत्मा के लिए भी, जैसे एक शब्द मैं बोलूं और उसमें बहुत भावना हो आपके लिए, तो वो, वो कितनी वैल्यू हो जाती, वजन पूरा भावना का पड़ता है। अगर भावना गिव अप कर दिया मतलब you have given up the power to transform that soul. इसलिए कुछ भी कोई नेगेटिव हो, अब उसकी भावना नहीं छोड़ो उसके। दादी जानकी का ये बहुत फेमस स्लोगन था। हमारी भावना दूसरे के लिए एनर्जी है, पंप है फॉर अदर सोल।
शक्ति है ना। किसी में जब भावना छोड़ देते हैं ना, जैसे आप बच्चे को पढ़ाओ फिर उसके प्रति वो छोड़ दो, मतलब होप छोड़ देते हैं, तो जैसे उसके लिए लक, जैसे अंधे के लिए लकड़ी होती है ना, तो वो लकड़ी चली गई, उसकी सहारा है। तो भावना इतनी फुल हो जो हम दूसरे के प्रति वो वो भावना दूसरे के प्रति सहारा बन जाए। नहीं, भावना ये उस कार्य के लिए एक जैसे ना पूरा फुल है, एक शब्द है। जैसे सपोज आज हम ये क्लास ही हम सुनते हैं या करते हैं, तो अगर पहले वाला ही रखो, तो अगर हमारा भावना न हो आप सबके प्रति, तो वो क्लास में भी जान नहीं होती है। भावना मेक्स इट लाइवली. इसी तरह वाइसा वर्सा है, सुनने वालों की भावना होती है ना, तो वो सुनाने वाले का भी दोनों मैच होता है। बाबा के क्लासेस क्यों एकदम नंबर वन जाती, क्योंकि दोनों तरफ भावनाएं बहुत पावरफुल है, सुनने वाला और सुनाने वाला। तो इस कारण ये भावना की। और नेक्स्ट है, तो जितना भावना, जैसे कर्म योग भी आज बाबा ने क्या कहा, हड्डी हड्डी सेवा में दो। अब अब हम जब योग जो सेवा करेंगे, कर्मणा सेवा, तो क्या करेंगे, हड्डी हड्डी, क्योंकि याद है बाबा ने क्या कहा कि जितना हड्डी देंगे तो वो। तो कर्म योग में भी भावना की इंपॉर्टेंस है। हम कितने बार वो एग्जाम्पल सुनते हैं ना कि भोग, वो मंदिर बना रहा था, वो पत्थर काट रहा था, वो कहता है मैं मंदिर बना रहा हूँ, और वो कहते हैं पत्थर काट रहा हूँ। भावना। तो कर्म योग में भावना, मेकिंग भोग भी विथ भावना। तो वो कर्म योग, कोई भी कर्म में जब भावना हो जाती है तो उसमें एक एनर्जी की फीलिंग होती है, लाइवलीनेस और हल्कापन होता है। जैसे आज सेवा दो किसी को कि भाई झाड़ू पहुंचना है, झाड़ू लगाना है या भोग बनाना है, लेकिन अगर भावना नहीं हो तो वो भारीपन लगेगा, खुशी नहीं होती है, और नहीं तो हल्कापन। और फिर भावना में थकान नहीं होता है। हम सभी अनुभवी है, जब भी हमने सेवा की है तो थकान होता नहीं है। ये भावना नहीं होती तब थकान होता है। और भावना से वो खींच होती है। क्यों बाबा का भोग टेस्टी बनता है, मतलब वो एक पुल है भावना। नहीं तो अगर बिना भावना यज्ञ सेवा कर भी रहे हैं, वो ड्यूटी है, चलो भाई करना है, जो भी है करना है, तो वो ड्यूटी की तरह होती है। तो एक तो ये भावना, अब देखो आपको पता होगा बा, ब्रह्मा बाबा की भी नहीं है सुना, वो पपीता की स्टोरी कई बार हमने सुनाई है। वो ऑल द वे लाई पहला भोग पपीता का बाबा के पास, और वो आ, वो पपीता फिर वो आया, बाबा ने खाया पूरा पपीता, दे ही नहीं रहे थे बाबा, पूरा खाते जा रहे थे। वो माता लेकर आई बहुत भावना से कि मेरा पहला फल आया है ना बगीचे का, मुझे बाबा को देना है, इसलिए वो लेकर आई। फिर बाबा ने, और पूरा खा रहे बाबा, वो दे नहीं रहे बाबा। फिर बाद में लास्ट में फिर जब उसने खींचा तो पता चला, फिर खाया तो वो तो खा भी नहीं सकती थी, पपीता बड़ा कड़वा था। भावना, ब्रह्मा बाबा को देखो कितनी भावना की कदर थी, भावना। हाँ, कभी कभी भोजन में या भोग में कहते ये मीठा, ये फीका, ये है वो है, ये भावना नहीं है। भोग खा रहे हैं हम, किसका भोग खा रहे हैं? बाबा को भोग लग गया, वो भोग खा रहे हैं। इसमें ये नहीं है, उसमें तो हम टेस्ट, हम खाना थोड़ी खा रहे हैं, भोजन थोड़ी खा रहे हैं, हम भोग खा रहे हैं। वो भावना से खाना होता है। इसलिए जहाँ भावना होती है ना, वहाँ बरकत होती है। डूइंग विथ जॉय। कभी भी हमने देखा भोग में भी बहुत बरकत होती है। कैसे? वो कहती है बहन हमको, रिंकू बहन, कि तुम बहुत बनवाते हो। बनवाते नहीं है, बनवाते तो थोड़ा ही है, वो बरकत इतनी होती है उसमें, हम क्या करें, इसलिए हम बुलाते, आओ भाई भोग ले जाओ। देने की भावना होती है। तो जब भावना होती है ना, तो आपको हम देखेंगे धन में भी बरकत होती है, बहुत लगता है बहुत है। जब भावना नहीं होती है ना, तो, तो जब बरकत करना है तो उसके लिए भावना चाहिए बहुत स्ट्रांग। और इसलिए बाबा का भंडारा फुल रहता है, क्योंकि हमें ये बहुत क्लियर है कि ये मेरा है ही नहीं, बाबा का है। बाबा के घर में बाबा मेरा भाग्य बना रहे सेवा के लिए रखा हुआ है। तो ये भावना बहुत हेल्प करती है। और भावना का जितना भावना रियलिटी है, नहीं, ऑनेस्टी एक्सपीरियंस्ड, और भावना फील्स रियल, भरपूरता की फीलिंग आती है। अगर भावना नहीं हो तो लगता है कि भाई ऐसे ही है, सच्चाई नहीं लगती है। सिंसियरिटी भी छोटा वर्ड है भावना के सामने, तो सच्चाई नहीं लगती है उस, नहीं, उस कर्म की सच्चाई नहीं लगती है।
हम्म। हाँ, भावना एनर्जी होती, हाँ, पर वो भी लौकिक भावना नहीं, अलौकिक भावना में अलौकिकता कि ये बाबा के बच्चे हैं। जो भी भावना के बिगर जब हम ये कोई सेवा करते भी है ना, तो वो सेवा कैसी होती है? कैलकुलेटिव होती है। भाई मैंने इतना कर दिया, मैंने तो बहुत किया, नहीं कहीं भी भावना नहीं होती, तो कैलकुलेशन बहुत होता है फिर। और दूसरा कमी भी दिखाई देगी वो चीज में। आपको बताऊं, रिसेंटली 18 जनवरी की बात है, एक सेंटर पे मैंने भी कहीं कोई क्लास में सुना, तो वो, वो बहन, वो 18 जनवरी के दिन दूध गाजर बनता है, वो छोटी बहनों ने बना दिया, उस दूध में बाय मिस्टेक दूध का पतीला डालना चाहिए, दही डाल दिया, एक पतीला। अब वो तो डालने के बाद एकदम ख्याल आया, सुबह सुबह का टाइम 18 जनवरी, और बड़ी बहन क्लास करा रही थी, वो बोलने आई कि दीदी ऐसा ऐसा हो गया आज बाबा को, क्या करे। अब उस समय कौन कहाँ दूध लेकर आए और कैसे हो, इतने सारों का भोग बनना है। वो बहन, बड़ी बहन ने क्लास में बैठी थी, भोग लगाते समय बोला क्या करूं, बोला बाबा आज क्या आप मेरा भोग नहीं स्वीकार करोगे? आज 18 जनवरी के दिन मैंने ऐसे कौन सा कर्म किया है कि आज के दिन आप मेरा भोग, तो बाबा से ऐसे बहुत बात है। तो बोला कि ले आओ बाबा, आपको भोग बनाना करना है, बाकी फिर आप देखो उनको गाइड करो वहां भंडारे में जाके। बाबा को भेज दिया भंडारे में, और फिर वो भोग लगाया, भोग खिलाया, सबको खिलाया, पत्ता भी नहीं चला किसी को। फिर वो एक बड़ी बहन आई उनके जोन की, उसको भी खिला, बोला पहले आओ, तो पहले भोग खिलाए, बोला पहले क्लास कराने दो, नहीं नहीं पहले भोग खाओ। किसी को भी 200 लोगों ने खाया, किसी को पता ही नहीं चला कि <laughs> भावना कमी दिखाई नहीं देगी। और नहीं तो ईगो होगा। जब भावना नहीं होती है ना, मैं क्यों करूं, उसको क्यों नहीं बोलते हो, कॉम्प्लेक्स इश्यू होता है, भावना नहीं है तो।
नॉर्मली दीदी ये होता है कि एक दूसरे का फॉल्ट निकालने
नहीं वो भावना ही नहीं है, मतलब भावना में स्पिरिचुअलिटी पूरी इंपॉर्टेंट है। लौकिक में कमी दिखाई देगी, जब हम उसको अलौकिकता में कन्वर्ट करेंगे ना हर चीज, तो उसमें कमी नहीं दिखाई देगी। तो बाबा हमेशा कहते दिमाग की बातें दिमाग को टच करती, दिल की बातें दिल को टच करती है। कभी भी दिल से एक छोटा सा ग्लास भी देना है, भावनाओं से दो। भावना जहां होगी वहां दिल ऑटोमेटिक करेगा। नेक्स्ट है, तो इसलिए आज का पुरुषार्थ क्या होगा? भावना डिफरेंस क्या है? भोग, दुनिया के भोग में लव जरूर है भक्ति में, पर बार्गेन भी है। मेरा इतना सा काम हो जाए ना फिर मैं करूंगा, मैं ये भोग लगाती हूँ। एक बहन ने हमको कहा कि भाई आ, मुझे बाबा मेरा ये काम कर देगा ना तो मैं भोग लगाऊंगी। और मैंने मैंने अंदर संकल्प मुझे आ गया कि ये काम होने वाला नहीं है उसका, तो आज तक भोग नहीं लगाया। <laughs> मतलब वो तो होना ही नहीं था ना। बार्गेन बाबा बा, बाबा के सामने बार्गेन नहीं चलता है। हम जो भोग लगाते हैं कि बाबा ने हमें इतना दिया है, वो हम बाबा को दे रहे हैं। I got so much from Baba और वो मैं बाबा को दे रही हूँ। और यहाँ हम फंडामेंटलिस्ट नहीं है, लेकिन ऑफ कोर्स हम भोग में ध्यान बहुत रखते हैं। कई विदेशी भाई होते थे ना शुरू में, तो वो पूछते थे कि मतलब के, केला छिलकर क्यों डालना है, वो जो वो जो होता है ना, वो क्या बोलते हैं उसको, चेरी, उसकी वो वो, वो टेल है ना, तो वो लोग वो टेल क्यों निकालना है बाबा, ये ये तो उस भक्ति मार्ग है। ये भक्ति मार्ग नहीं है। एक्चुअली हम भोग बहुत ऑनरेबल किसको लगा रहे हैं, तो वो जिसको बहुत ऑनर के साथ लगाने के लिए हम ये सब करते हैं। हम भक्ति वाला उस तरह से नहीं कर रहे हैं कि भाई उन लोग कहते कि ये नहीं करेंगे तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो नहीं है हमारी। तो इसलिए आज की प्रैक्टिस क्या होगी, भावनाओं की मास्टरी होती रहे। भावना समझना, सो वेरी पर्टिकुलर इन भावना, बहुत हर कोई की भावना समझो। चलो अगर वो बोल भी रहा है और बाबा के घर के, बाबा के लिए, बाबा के परिवार के लिए तो कितनी भावना होनी चाहिए। तो बात हर बात में भाव समझना, हर कर्म में भावना से करना। एक थोड़ा छोटा सा भी कर्म करो लेकिन भावना हो उसमें, दिखावट की जरूरत नहीं है। भगवान को दिखाने की की जरूरत नहीं, उसको वो तो वैसे ही देखता है। मैंने आपको एक और स्टोरी बताई थी एक बार कि वो एक पहला फ्रूट कानपुर में एक हमारी कौन सी दादी थी, तो उसको मिला था वो एक आ, हाँ नहीं नहीं वो दूसरे थे, दूसरा दूसरा था शिव भाई, वो वो ना एक बड़ा ना वो मिला था वो क्या वो वो मत वाटरमेलन, वाटरमेलन उसको
गंगे दादी, गंगे दादी, गंगे, सरला दादी, सरल, ओ तरबूज, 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 हाँ हाँ हाँ,
तरबूज, तरबूज। और फिर उसने नाम लिखा, याद है आपको?
वो जवाहर दादी थी।
हाँ, जवाहर दादी, राइट।
ये सुनाएँगे शिव भाई आज उसके बारे में। तो बाबा के लिए तो उसने कैसे वो किया और वो भेजा मधुबन माउंट आबू ब्रह्मा कुमारी लिख के पप्पी वो वाटरमेलन को भेज दिया माउंट आबू माउंट आबू के गाड़ी में ट्रेन में। सुनाना शिव भाई आज आप।
आप, आप तो बहुत अच्छा आप तो मेरे से अच्छा सुनाते हैं भाई।
याद हो। तो ये था मतलब इसके यही स्टोरी है कि फिर वो वहाँ गए और फिर जब वहाँ अब उसको उस गाड़ी में भेज दिया भाई जो भी गाड़ी माउंट आबू जा रही है ना उस गाड़ी में डाल दिया उसको जवा, जवाहर दादी। अब वो <laughs> वाटरमेलन लुढ़कता लुढ़कता तीन दिन के बाद पहुँचा मधुबन पहुँचा बाबा के पास आया और बाबा ने उसमें देखा उसमें क्या लिखा था? ब्रह्मा कुमारी छुरी से लिखा हुआ था माउंट आबू। बाबा को लगा ये कौन सी किसने भेजा? फिर बाबा को याद आ गया वो मेरी भोली बच्ची ने। बाबा को सम, समझ में आ गया। भावना देखो जड़ को चेतन बना देती है। इसलिए बाबा की भोग के लिए भावना हाँ ये सबसे इम्पोर्टेंट है। मेरा संकल्प है आप सभी जितना फॉलो कर पाए। हर कोई बाबा अपने घर में जो हम सभी समझते ही है बाबा का घर है बाबा के घर में खुद के हाथों से भोग बनाना। पंद्रह मिनट लगता है, चाहे कुक बाकी चौका बनाए, लेकिन बाबा के लिए मैं खुद बनाऊं। जब क्योंकि बाकियों का तो बाबा खाएगा नहीं तो इसका मतलब मेरा बाबा भूखा ही रहता है। हम सोचते फ्रूट्स लगा दो तो क्या होगा? अभी संडे की मुरली, यहाँ तुमने ऐसा किया, वहाँ हमारे भगत भी हमको कभी भी छप्पन प्रकार के भोजन हमको मिलेंगे नहीं। क्यों लगाएँगे भोग हमारे? हमने कभी बाबा को लगाया ही नहीं। रोज घर में भोग लगाओ, सेंटर पर गुरुवार को भोग लगाओ, बाबा को भोग मतलब बाबा के लिए भोग नहीं, हमेशा ये रखो हर गुरुवार में बाबा के लिए मुझे भोग लगाना ही है। ये भी भावना होती है कि बाबा का भोग है, फिर भोग खाना भी है और रोज तो खिलाना ही खिलाना है बाबा को। तो एक आदत पंद्रह मिनट लगेगी एक रोटी बनानी है बाबा को, लेकिन बाबा से भोग लगाए। तो फिर बाद में बाद में तो ये है बाबा को भोग बनाना। और पाँच मिनट जो बाबा की हम याद कर रहे हैं, बाबा को सामने इन्वोक करें। बाबा की भावनाओं को भी तब समझेंगे जब हम भावनाओं की हम भावनाओं से करेंगे। ठीक है, तो ये है बाद में। हम्म।